विश्व के मरूस्थल क्यों, कैसे बनते हैं मरूस्थल? मरूस्थल धरती को बंजर क्यों करते जा रहे हैं? क्यों इतनी बंजर भूमि बढ़ती जा रही है? आखिरकार ये मरूस्थल क्यों बढ़ते जा रहे हैं? क्यों धरती पर ऐसी बंजर भूमि का इतना प्रभुत्व हो गया है कि चारों ओर बंजर ही बंजर भूमि दिखाई देने लग गई है? रेगिस्तान बढ़ते जा रहे हैं, प्रदूषण जो है वो बढ़ता जा रहा है, वर्षा कम होने लग गई है। ऑब्वियसली प्रदूषण बढ़ेगा, मरूस्थल बढ़ेगा, प्रोडक्शन बिल्कुल भी नहीं होगा, फसल बिल्कुल भी चौपट हो जाएगी, फसल नहीं होगी। क्या कारण है इसके मरुस्थलीकरण के? क्या कभी आपने सोचा है? क्या कभी आपने दिमाग लगाया है कि आने वाली युवा पीढ़ी के लिए कितना घातक सिद्ध होगा मरुस्थलीकरण? मरुस्थल किस प्रकार से वनस्पति, पेड़ पौधे, जीव जंतु सबको नष्ट कर देगा? क्यों विश्व स्वास्थ्य संगठन, डब्ल्यू एच ओ, यूनिसेफ सभी ने मरुस्थल को लेकर इतनी चिंता जाहिर की है कि मरुस्थलीकरण की समस्या को रोका जाए। क्यों बढ़ रहा है आखिरकार मरुस्थलीकरण, क्या कारण है? दुनिया का 33% भाग मरुस्थलीकरण से प्रभावित है। ये आंकड़े आपको चौंका देंगे। जैसे क्षेत्रफल यदि हम बात करें, धरती का जितना जो क्षेत्र है उसका 33% भाग मरुस्थल है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसकी बड़ी वजह यह रही है कि समय के साथ जलवायु में बदलाव की वजह से बारिश कम होनी शुरू हो गई, क्लाइमेट चेंज होने लग गया, वातावरण चेंज होने लग गया, बरसात होनी बंद हो गई, वनस्पति तथा जीव जंतु लुप्त होने लगे, यानी कि वनस्पति और जीव जंतु खत्म होने लगे। ऐसे इलाके मरुस्थल में तब्दील हो गए। जब वनस्पति जीव जंतु खत्म होने लगेंगे, मरुस्थलीकरण का बढ़ावा मिलेगा, मरुस्थल बढ़ेगा। इसकी सबसे बड़ी वजह है जलवायु परिवर्तन ही है। क्लाइमेट चेंज ही इसका सबसे बड़ा कारण है। सबसे बड़ा रीजन इसका है जलवायु परिवर्तन, जिसके कारण भूमि अपसरण से कई समस्याएं पैदा होती जा रही हैं। ये समस्याएं वैश्विक मुद्दा बन बन गई हैं। वैश्विक मुद्दा का मतलब होता है एक ऐसा मुद्दा जो पूरी देश दुनिया को प्रभावित करे, वो होता है वैश्विक मुद्दा, और ये पूरी देश दुनिया को ये प्रभावित कर रहा है। अब क्षेत्र में वर्षा की कमी व तापमान में वृद्धि के कारण वनस्पति तो कम होती ही है, चट्टानें छोटे-छोटे कणों में बदल जाती हैं और वाष्पीकरण बढ़ने से भूमि की लवणता भी बढ़ जाती है।
वाष्पीकरण का क्या मतलब होता है? वाष्पीकरण का मतलब होता है पेड़ पौधे जब पानी का अवशोषण करते हैं तो पत्तियों के ऊपर आपने छोटी छोटी बूंदें देखी होंगी, वो वाष्पीकरण होता है। वाष्पीकरण अगर होगा, पेड़ पौधे यदि वाष्पीकरण की क्रिया ज़्यादा करेंगे तो वो पेड़ पौधे पानी को ज़्यादा अवशोषित करेंगे और वो वाष्पित हुआ पानी हवा के साथ वातावरण में मिल जाएगा, उड़ जाएगा। रही सही कसर इंसानों द्वारा जंगल नष्ट किए जाने के बढ़ते हुए मामलों ने पूरी कर दी। लोगों ने जंगल को काट दिए, जंगल की कटाई कर दी, चाहे लकड़ी जलाने के लिए हो या फिर सड़क, पुल, रेलवे लाइन बनाने के लिए पेड़ों की कटाई अंधाधुंध पटाई कटाई कर दी। इसकी वजह से भी मरुस्थल बढ़ने लगे। चिंता की बात है कि दुनिया के 33 परसेंट भूभाग में रहने वाले 3.2 अरब लोग मरुस्थलीकरण से प्रभावित हैं। अकेले यदि मैं भारत की बात करूँ तो थार रेगिस्तान कुल दो लाख अड़तीस हजार दो सौ चौवन किलोमीटर से अधिक क्षेत्रफल कवर करता है। ये आंकड़ा आपको याद रखना है। रेगिस्तान का जो थार मरुस्थल है उसका क्षेत्र कितना है, नोट कर लो आप, दो लाख अड़तीस हजार दो सौ चौवन किलोमीटर है। यह रेगिस्तान भारत पाकिस्तान के बीच एक प्राकृतिक सीमा बनाता है जिसका नाम है रेड क्लिफ रेखा। थार रेगिस्तान समूचे भारत में करीब पौने दो लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में राजस्थान, गुजरात, पंजाब, हरियाणा की सीमा बनाता है। किस किस क्षेत्र में प्रभावित है ये? राजस्थान, गुजरात, पंजाब और हरियाणा। रेगिस्तान का विस्तार और न हो इसके लिए हर बार सरकारी स्तर पर कई योजनाएँ बनती रहती हैं, लेकिन बड़ी समस्या यह है कि हम खुद रेगिस्तान को न्योता दे रहे हैं, बढ़ावा दे रहे हैं। देखो, पेड़ पौधे काटोगे, अगर वनस्पति नहीं लगाओगे, मरुस्थलीकरण बढ़ेगा। बिल्कुल थार का रेगिस्तान का क्षेत्र जरूर बढ़ेगा, मरुस्थल बढ़ेगा, बंजर भूमि बढ़ेगी। इसलिए मैं सभी से आपसे निवेदन करता हूं कि अपने क्षेत्र में आप हर साल कम से कम 10-10 पेड़ लगाएँ। एक तथ्य यह भी है कि मरुस्थल का विस्तार प्राकृतिक रूप से तो होता ही है, इंसान की फितरत भी ऐसे भूभाग का विस्तार करने में आगे है। अत्यधिक खेती व चर, चराई के अलावा पेड़ों की अंधाधुंध कटाई की जाती है, चाहे वो रोड के लिए हो, चाहे आप रेलवे लाइन के लिए कटाई करते हो या फिर ईंधन के लिए कटाई की जाती हो, लेकिन पेड़ों की अंधाधुंध कटाई के कारण मरुस्थलीकरण को बढ़ावा मिलता है। वहीं यदि प्राकृतिक आपदाएँ, पानी का कटाव और मिट्टी का विस्थापन, ये प्राकृतिक कारण हैं जिसकी वजह से मरुस्थलीकरण को बढ़ावा मिलता है।
जिनकी वजह से मरु क्षेत्र का विस्तार होता जा रहा है। यह फैलाव नुकसानदायक इसलिए है क्योंकि मरुस्थलीकरण की वजह से भूमि की जैविक अक्षमता कमजोर हो जाती है, प्रोडक्शन कम होता है। यदि मरुस्थल होगा, यदि धरती बंजर होगी तो वो प्रोडक्शन नहीं देगी, उत्पादन अक्षमता जमीन की कम हो जाती है। अकेले भारत में ही नहीं, दुनिया के दूसरे देशों में भी मरुस्थल के क्षेत्र में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। अफ्रीका का 40 परसेंट, एशिया का 33 परसेंट, लैटिन अमेरिका का 20 परसेंट भाग मरुस्थलीकरण से प्रभावित है। जॉर्डन, लेबनान, सोमालिया, इथोपिया, दक्षिणी सूडान, चाड, माली, मॉरिटेनिया और पश्चिम सहारा में रेगिस्तान का संकट ज़्यादा है। बढ़ते मरुस्थलीकरण की चिंता इसलिए ज़्यादा होनी चाहिए क्योंकि इस संपूर्ण प्रक्रिया का पर्यावरण पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। दुनिया के देशों का अर्थतंत्र भी गड़बड़ा जाता है, यानी कि किसी भी देश की इकोनॉमी उसके मरुस्थल और उसके वातावरण के ऊपर निर्भर करती है। वनस्पति का नुकसान, भू विविधता तथा जैव विविधता में परिवर्तन से प्रजातियां विलुप्त हो, हो जाती हैं। इसके साथ ही जिस तरह से हमें एक के बाद एक प्राकृतिक आपदाओं से दो चार होना पड़ता है, उसका कारण भी रेगिस्तान का विस्तार ही है। इससे जाहिर होता है कि जब रेगिस्तान क्षेत्र बढ़ेगा तो खेती से आय कम होगी, इनकम कम होगी खेतीबाड़ी से, और व्यापार के लिए भी प्रतिकूल परिस्थितियां बनने लगती हैं। नतीजन क्या होगा कि जीवन का जोखिम भी सदैव बना रहेगा। संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन टू कॉम्बैट डेजर्टिफिकेशन में सरकार द्वारा दिए गए आंकड़ों के अनुसार भारत ने पिछले एक दशक में घास के क्षेत्र का 31 प्रतिशत हिस्सा खो दिया है। तो आप सोचिए कि अगर 31 परसेंट हिस्सा खो दिया है घास का, तो पशु पूंजी क्या खाएंगे, पशु क्या खाएंगे, गायें, भैंसें, भेड़, बकरी क्या खाएंगे भाई? अगर घास ही खत्म हो जाएगी तो वो कैसे वो पूंजी कैसे रुकेगी, वो जो पशु संपदा है वो कैसे रुकेगी, आप बताओ। भारत का करीब 29 परसेंट क्षेत्र किसी न किसी तरह से भूमि की, की गुणवत्ता को खराब कर रहा है। यह बात सही है कि इस गंभीर समस्या को रोकने के लिए वर्षों से अनेक प्रयास किए गए, बहुत प्रयत्न किए गए सरकार के द्वारा भी, लेकिन इनका नतीजा बिल्कुल जीरो रहा, कोई फायदा नहीं हुआ। प्रयास करने से ही मरुस्थल का फैलाव रोका जा सकता है। सबसे बड़ी जरूरत जल संरक्षण की है, साथ ही सिंचाई विधियों में भी सुधार करना होगा। इसके अलावा पारिस्थितिकी तंत्र को पुनः मजबूत करने की भी आवश्यकता है। भारत जैसे देश के लिए तो यह बहुत ज़रूरी है कि ग्रामीण क्षेत्रों में सुनियोजित रोजगार के अवसर विकसित हों, यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार की समस्या है तो भाई ऐसा सिस्टम बना दे सरकार कि सबको रोजगार मिलना स्टार्ट हो जाए, सबकी दाल रोटी चलनी स्टार्ट हो जाए।
तथा सरकारी भूमि में खनन पर रोक लगानी चाहिए। आप देखो बनारस में देखो, बनारस में कितनी ज़बरदस्त मतलब करप्शन हो रहा है वहाँ। वहाँ बजरी निकालने के लिए अवैध रूप से रातों रात बजरी निकालनी जाती है। तो ऐसे ऐसे जो अवैध खनन है उन पर रोक लगनी चाहिए। इसकी बड़ी वजह यह है कि अवैध खनन होते हैं जो वर्षा का पानी हमारे प्राकृतिक एवं परंपरागत जल स्रोतों का भरा करता था, वह गैर कानूनी खनन से जल स्रोतों के कैचमेंट एरिया को समाप्त कर देता है। भूमिगत जल का स्तर लगातार कम होने का बड़ा कारण भी यही है। भूमिगत जल स्तर, भूमिगत जल स्तर का मतलब होता है जब हम ट्यूबवेल खोदते हैं, कुएँ खोदते हैं, तो कुएँ से जो पानी निकाला जाता है वो भूमिगत जल होता है। पानी बहुत नीचे चला गया है। पहले 300 फुट पर पानी हो जाता था, फिर 500 फुट पे गया, अब तो आप मशीन लगाओ हज़ार फुट का पता नहीं, 1200 फुट का पता नहीं। मरुस्थलीय क्षेत्र में के प्राकृतिक संसाधनों को पुनर्जीवित कर डेजर्ट डेवलपमेंट कार्यक्रम पर कार्य करने की आवश्यकता है। अफ्रीकी यूनियन के ग्रेट ग्रीन वॉल कार्यक्रम के भी इन्हीं प्रयासों का हिस्सा कहा जा सकता है। रेत के दानों को दूर रखने के लिए जमीन संरक्षण रोकने के प्रयासों के साथ साथ खेती के नए उपायों में संयुक्त राष्ट्र भी मदद कर रहा है। भारत में भी आमजन को जागरूक कर उनकी सहभागिता से बड़े स्तर पर पौधारोपण करवाना होगा। इससे न केवल वन क्षेत्र संरक्षित होगा बल्कि नए वन क्षेत्र भी तैयार होंगे। कृषि में आधुनिक तकनीकी का इस्तेमाल भी फलदायी साबित होगा, क्योंकि जब जैविक उर्वरकों का उपयोग होगा तो कम जल से खेती होगी और मिट्टी की उर्वरकता भी बढ़ती जाएगी। कम पानी वाली फसल उगाई जाए जिससे कि घास फूस भी बढ़े, खेती भी होने लगे, उससे मरुस्थलीकरण का रोकथाम हो सकती है। यह था आज का अपना एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, मरुस्थलीकरण क्या है, क्यों मरुस्थल बढ़ते जा रहे हैं। GyanKaAdda यूट्यूब और टेलीग्राम चैनल एक ऐसा इतना बेस्ट इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको हर एक एग्जाम से संबंधित स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाता है। मेरा प्रयास है कि हर एक बच्चे को निःशुल्क शिक्षा मिले, हर गांव ढानी घर में फ्री ऑनलाइन क्लासें हों। हमारा एक दूसरा यूट्यूब चैनल है Bank adda, जिस पर आपको बैंकिंग, फाइनेंस, इंश्योरेंस से संबंधित जानकारियाँ प्राप्त होती हैं। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। लिंक पर जाइएगा और हमारे साथ सोशल मीडिया पर भी आप जुड़िएगा।